कैसे करें hanuman dhara का संपूर्ण यात्रा दर्शन, जैसे कि hanuman dhara किस जगह पे मौजूद है, hanuman dhara का पौराणिक कथा व रहस्य क्या है, hanuman dhara क्यों इतना ज़्यादा प्रसिद्ध है, सीढ़ी के रास्ते व रोपवे से कैसे पहुँचे आप hanuman dhara तक, रामायण काल से पड़ा सदियों पुराना माता सीता का चूल्हा चौका बेलन कैसे देखें आप, hanuman dhara में खाने के लिए सबसे फेमस यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या बिकता है, और अंत में हम बात करेंगे hanuman dhara में यात्री को सबसे ज़्यादा कहाँ पे पैसा लूटते हैं। नमस्कार, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं हमारा चैनल AASTHA NATURE. भारत में ऐसे कई पौराणिक जगह जिनके बारे में आप जानते ना हो, इन सब जुड़े रहस्यों को जानने के लिए हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। hanuman dhara भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के चित्रकूट जिले में स्थित एक धार्मिक व ऐतिहासिक स्थल है। यह स्थान भगवान हनुमान जी को समर्पित है। यहाँ पे एक पवित्र जलधारा बहती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार बताया जाता है कि जब रावण की लंका में आग लगाने के बाद हनुमान जी के पूंछ में बहुत जलन हो रही थी, तब हनुमान जी ने भगवान राम से विनती किए और बोले, हे प्रभु, मेरा यह जलन कैसे शांत होगा। तब प्रभु श्री राम ने हनुमान जी से बोले, आप चले जाइए चित्रकूट, वहाँ पे एक पहाड़ी के ऊपर से शीतल जल धारा बह रही है, जिस जल धारा से आपका यह जलन बिल्कुल शांत हो जाएगा। यह जलधारा भगवान श्री राम ने अपने एक बाण मारकर इस जलधारा का निर्माण किए थे। यह जलधारा कई युगों से बह रहा है। hanuman dhara का जल हनुमान जी को स्पर्श करता हुआ बहता है, इसलिए इसे hanuman dhara कहते हैं। यहाँ पे हनुमान जी के दर्शन करने से हर व्यक्ति के तनाव मुक्त व हर एक मनोकामना जल्द ही पूर्ण हो जाता है। hanuman dhara में जलधारा के साथ साथ देखने लायक पंचमुखी हनुमान जी का मंदिर, शनिदेव मंदिर, hanuman dhara, sita rasoi, हनुमान जी का विशाल ऊंची प्रतिमा व hanuman dhara के ऊपर से पूरा चित्रकूट का नज़ारा ही यहाँ का सबसे ज़्यादा महत्व बढ़ा देती है, इसीलिए hanuman dhara इतना प्रसिद्ध है। अब हम बात करते हैं सीढ़ी के रास्ते व रोपवे से कैसे पहुँचे hanuman dhara तक।
यदि आप सीढ़ी के रास्ते से जा रहे हैं तो आपको लगभग तीन सौ साठ सीढ़ियां चढ़ के जाना पड़ेगा। सीढ़ी के रास्ते से दर्शन करने में टोटल तीन से चार घंटा का समय आराम से लग जाता है। यदि आप बुजुर्ग माता पिता या फिर किसी भी प्रकार के आपके शरीर में समस्या है तो सीढ़ी के रास्ते से न जाएं, बल्कि रोपवे से जाएं। रोपवे से कैसे जाएं? यदि आप रोपवे से hanuman dhara तक जाएंगे तो आपको hanuman dhara के नीचे ही सीढ़ी के बगल में मौजूद है hanuman dhara का रोपवे काउंटर, जहां से आप जाकर रोपवे के लिए टिकट ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं रोपवे का किराया कैसे लगता है मंदिर तक जाने में। यदि आप विकलांग हैं तो रोपवे आपके लिए बिल्कुल फ्री है। यदि आपके साथ तीन साल के बच्चे हैं तो रोपवे आपके लिए फ्री है। यदि आप दस वर्ष के ऊपर हैं तो रोपवे का आने व जाने का किराया मात्र एक सौ बीस रुपया है। रोपवे से जाने में आपको मात्र दस से पंद्रह मिनट लगेगा। दस से पंद्रह मिनट के अंदर आप hanuman dhara के मुख्य मंदिर के पास पहुंच जाएंगे और रोपवे से बाहर आकर आप सर्वप्रथम पहले दर्शन कीजिए हनुमान जी का, जो hanuman dhara के प्रमुख मुख्य हनुमान जी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी भीड़ भाड़ है। यही वो मंदिर है जिसे hanuman dhara के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं हनुमान जी के जो पीछे से जलधारा गिर रही है, यही जलधारा रामायण काल से आज तक बंद नहीं हुआ है। यह जल कहाँ से आता है, कहाँ चला जाता है, इसके बारे में किसी को पता नहीं है। इस हनुमान जी के दर्शन के बाद आप मंदिर से बाहर आइए और यहाँ पे मौजूद जल जो गिर रहा है उस जल को पीजिए। यह जल बिल्कुल औषधि युक्त जल है। इस जल को पीना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों हनुमान जी के दर्शन करने के बाद हनुमान जी के मंदिर के ऊपर चलते हैं और आपको दर्शन कराते हैं सीता रसोई का। दोस्तों जैसा कि अब हम आपको कराने जा रहे हैं रामायण काल से जुड़ी माता सीता का वो रसोई घर जहाँ पे रामायण काल के समय में, वनवास काल के समय में माता सीता जी ने यहाँ पे अपने लिए भोजन बनाया करती थी। और पांच वो मुनि हैं जिनको वो यहाँ पे एक साथ भोजन भी कराई थी। आइए चलते हैं, अब हम आपको लेकर सीढ़ी के रास्ते से, पहाड़ी के रास्ते से सीता रसोई मंदिर के पास। तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो में आप बने रहिए और देखते रहिए हमारा चैनल AASTHA NATURE. दोस्तों, hanuman dhara मुख्य मंदिर से लगभग चार सौ से पाँच सौ मीटर पहाड़ी सीढ़ी के रास्ते चढ़ाई करके अब हम पहुंच चुके हैं माता सीता के रसोई के अंदर और जानते हैं यहाँ के बारे में।
ये है सीता मैया का रसोई। यहाँ पर सीता मैया ने वनवास काल में जब भगवान चित्रकूट धाम आए तो साढ़े ग्यारह वर्ष चित्रकूट धाम में भगवान बिताया है, जहाँ पे आप लोग खड़े हैं। चित्रकूट रघुनंदन छाए, समाचार सब सुनमुनि आए। जब भगवान चित्रकूट आए तो माता जी ने इस पर्वत पर पांच ऋषि मुनियों को कंदमूल फल बनाकर खिलाया। जब भगवान यहाँ थे, यहाँ के जो पांच ऋषि थे उनको पता चला कि भगवान चित्रकूट में है, चलो दर्शन किया जाए। जब यहाँ पर वो आ गए तो माता जी अयोध्या से दाल चावल आटा लेके नहीं आई थी। कोल भील रहते थे आदिवासी लोग, वो भगवान के लिए कंदमूल फल लाए थे। उस कंदमूल फल को उबाल कर माता जी ने पांच ऋषि मुनियों को इस पर्वत पर खिलाया था। कंदमूल भर भर दोना और चले कुटंजन सोना, कितना सुंदर उसको सजा के लाए थे, उसके आगे सोना फेंक। ये वो जगह स्थान है चूल्हा चौका मैया का, यहाँ बनाया सामने और अंदर खिलाया। ये hanuman dhara से प्राचीन मंदिर है। ये जो पांच सौ वर्ष मंदिर है उनमें इनका नाम आता है। ये बहुत प्राचीन मंदिर है सीता रसोई। यहाँ का बहुत बड़ा महत्व भी है। भगवान चित्रकूट में साढ़े ग्यारह वर्ष निवास किए। बोलिए सीता मैया की जय।
जय। दोस्तों, माता सीता रसोई के बारे में जानकारी पाने के बाद अब हम बात करते हैं hanuman dhara में सबसे फेमस खाने के लिए क्या-क्या सामान यहाँ पे मिलता है। दोस्तों, पहला नंबर है बैर, जो कि इसी पहाड़ी में से यहाँ के निवासी बैर तोड़ते हैं और इसी स्थान पे बेचते हैं। यहाँ का बैर बहुत ही स्वादिष्ट और मीठा लगता है।
दूसरा नंबर है दूध की बनी रबड़ी। यदि आप आ रहे हैं hanuman dhara में तो यहाँ पे आप दूध की रबड़ी ज़रूर खाएं, यह बहुत अच्छा व स्वादिष्ट होता है। और अब हम अंत में बात करते हैं, आप hanuman dhara यदि आते हैं तो आप कहाँ पे सावधान रहें, चलिए जानते हैं। यदि दोस्तों आप अपने फैमिली के साथ आ रहे हैं तो सीता रसोई में आप हर एक जगह आपसे पैसा लेंगे। यहाँ कहीं पे बीस, कहीं पे तीस, कहीं पे तीन सौ, कहीं पे चार सौ, ऐसा आपको यहाँ पे पंडा जी बोलेंगे। और कहीं कहीं पे तो ज़बरदस्ती कराने लगते हैं, जो कि यात्री को देने में काफ़ी कष्ट होता है। पता नहीं लोग कैसे यहाँ पे आए हैं, उनके पास क्या बजट है, पैसा है कि नहीं है, ये सब यहाँ पे पुजारी लोग ध्यान नहीं देते हैं। बस उनको क्या है, बस हमें पैसा चाहिए तो चाहिए, यहाँ पे रखिए वहाँ पे रखिए, आपसे काफ़ी पैसा यहाँ पे रखवा लेते हैं। तो आप इस बात का विशेष ध्यान दें। आप माता सीता की रसोई में जा रहे हैं तो आप अपने पास छुट्टे पैसे ज़रूर रखें, नहीं तो आप काफ़ी यहाँ पे पैसा नुकसान हो सकता है चढ़ावे में। और जहाँ पे आपको अच्छा लगे वहीं पे आप चढ़ावा कीजिए, अन्यथा मत कीजिए। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।